हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि एसएससी के नए ओटीआर को कैसे फिल किया जाए। वन टाइम रजिस्ट्रेशन आप फिल करना चाहते हैं तो कैसे भरेंगे। तो आपको सबसे पहले तो जो न्यू एसएससी की वेबसाइट है उस पर जाना पड़ेगा। उसके लिए आपको, जैसे मैं यहाँ बता रहा हूँ, आपको फिल करना है, आ, सर्च करना है S S C dot G O V dot in. जैसा कि मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ, सेम यही आपको जो है सर्च करना है। गूगल पे क्लिक करना है तो आपको कुछ इस तरीके का फेस खुल के आएगा जिसमें आपके माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी बने होंगे और ये आपका इसका होम पेज होगा। यहाँ पर जो स्टूडेंट नए हैं वो यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन यहाँ पे ऊपर आएगा, रजिस्टर का ऑप्शन आएगा। तो अगर जो नए बच्चे हैं उनके लिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ उनको क्या करना है। यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। उनको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा। तो नए बच्चे हैं तो रजिस्ट्रेशन नंबर उनके पास तो होगा नहीं, तो उनको करना है यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे क्लिक, जो कि नीचे यहाँ पे दिया गया होगा। जब हम इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे कुछ बेसिक डिटेल मांगेगा। उसके लिए आपको स्क्रॉल डाउन करना है थोड़ा सा। यहाँ पे आएंगे तो कंटिन्यू इस पे क्लिक करना है। कंटिन्यू क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपसे कुछ बेसिक डिटेल मांगेगा, जैसे date of birth, Aadhaar card number, ये सब चीजें हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे आधार कार्ड पे, पूछा है do you have Aadhaar card, हमने कह दिया यस। यस करके उसके बाद इसमें जो है आधार कार्ड नंबर फिल करना है और उसके बाद दोबारा यहाँ पे आधार कार्ड नंबर फिर से फिल करना है। उसके बाद आगे आएंगे सेकंड नंबर पे, तो यहाँ पे आधार कार्ड नंबर के बाद में पूछा गया आइडेंटिफिकेशन कार्ड सेकंड नंबर, ये आप ऊपर जब फिल कर चुके हैं तो इसमें आपको नहीं भरना है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आपको यहाँ पे ऊपर नो पे भरना है, यहाँ पे आपको नो करना है। और उसके बाद आपके पास जो भी आइडेंटिफिकेशन कार्ड है इस पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास जो भी होगा ये खुल जाएगा। ड्राइविंग लाइसेंस आप क्लिक कर सकते हैं, फिर आधार कार्ड नहीं पैन कार्ड, पासपोर्ट, ये सब चीजें आप भर सकते हैं। और अगर आपके पास आधार कार्ड है तो सिंपल सी बात इस पर क्लिक कर दीजिए। नहीं भरना चाहते दूसरे आ, कार्ड के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। फिर आगे आएंगे आप तीसरे नंबर पे। तीसरे नंबर पे आएंगे, पूछा गया candidate name as per matriculation certificate, जैसा आपके हाई स्कूल सर्टिफिकेट पे लिखा वैसा आप यहाँ पे अपना आ, नेम आप फिल करेंगे। ध्यानपूर्वक आपको फिल करना है, फिर उसको आपको यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। फोर्थ नंबर पे आना और पूछा गया have you ever change your name, तो आपको करना है यहाँ पे नो, ठीक है। ये पहले से ऑलरेडी सिलेक्ट रहेगा, फिर भी आपको चेक कर लेना है कि यहाँ पे नेम चेंज पूछा गया तो नो कर देना है। फिर आगे आपको बढ़ना और फाइव नंबर पे यहाँ पे जेंडर आपको फिल करना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो मेल फीमेल यहाँ पे लिख के आएगा, उसमें से आपका जो जेंडर है वो क्लिक कर देंगे और उसको वेरीफाई कर लेंगे। सिक्स नंबर पे डेट ऑफ बर्थ, इसके लिए आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे कैलेंडर का ऑप्शन बना होगा, इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा ये ऐसे बन के। इस पे आपको ईयर पे क्लिक करना है, यहाँ जैसे 2024 लिखा मिल रहा है, इसी पे आपको क्लिक करना है तो यहाँ पे ईयर आ जाएगा। अब आप जिस ईयर में रहे हैं जन्म हुआ है उस पर आप क्लिक कर लें। जैसे यहाँ पे मान चलिए कि किसी बच्चे का जन्म 2002 में हुआ है या उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुआ है तो इसमें दिख नहीं रहा है। इसके लिए यहाँ पे एरो जो बना हुआ इस एरो पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये ईयर मेंशन किए गए इसमें से आप देख करके चूज कर लीजिए। जैसे किसी बच्चे का जन्म उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुआ है तो मैंने इस पर क्लिक किया। अब उस बच्चे का जन्म उन्नीस सौ अट्ठानवे में किस मंथ पे हुआ तो इसमें आप देख सकते हैं, जैसे उन्नीस सौ अट्ठानवे में यहाँ पे अप्रैल में हुआ तो अप्रैल पे मैंने क्लिक कर दिया। अब अप्रैल में उसकी डेट ऑफ बर्थ मान चलो पंद्रह अप्रैल रही है तो मैंने यहाँ पे कर दिया। अब ये इस तरीके से यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ उसकी शो हो रही है पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे। इसके लिए फिर से आपको वेरीफाई करना, वेरीफाई करने के लिए फिर से वही सेम प्रोसेस है। यहाँ पे आप कैलेंडर पे क्लिक करेंगे और ऐसे ही आप उसको वेरीफाई कर लेंगे। सेवन नंबर पे लिखा हुआ है फादर्स नेम। इसके लिए आपको यहाँ पे फादर्स नेम मैट्रिकुलेशन के आधार पे भरना है और आगे जाकर के वेरीफाई करना है। सेम ऐसे यहाँ पे मदर्स नेम भरना है, वेरीफाई करना है उसको। फिर आगे नाइन्थ नंबर पे आपको मैट्रिकुलेशन यहाँ पे एजुकेशन बोर्ड आपको इस पे क्लिक करेंगे तो एजुकेशन बोर्ड आपसे पूछेगा कौन सा है, सीबीएसई बोर्ड है कौन सा है, इसको आप यहाँ से स्क्रॉल करके सर्च भी कर सकते हैं। नाइन नंबर में आपको ये करना है और उसके बाद आपको वेरीफाई करना है यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे टेन नंबर पे आपको क्या करना है, रोल नंबर अपना जो है यहाँ पे जो हाई स्कूल में रोल नंबर है आपकी मार्कशीट पे दिया गया तो यहाँ पे आपको फिल करना है और उसको जो है वेरीफाई कर लेना है। इलेवेंथ नंबर कॉलम में आपको कहा गया है कि ईयर ऑफ पासिंग किस साल में आप पास हुए थे, इस पे क्लिक करेंगे तो ईयर दे देगा। अब जैसे मान चलो आप 2016 में पास हुए हो हाई स्कूल, तो यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे 2016 आ जाएगा, 15 आ जाएगा, 14 आ जाएगा, उसमें आप क्लिक कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप हाई स्कूल को वेरीफाई करके पासिंग ईयर आप आगे आ जाइए highest level of education qualification. तो आपका जो हाईएस्ट एजुकेशन है, मैट्रिकुलेशन है, या सबसे आपने ज़्यादा जो है हायर सेकेंडरी लेवल किया या डिप्लोमा कोई किया, ग्रेजुएशन किया, जो भी किया, तो यहाँ पे आप जो है फिल कर सकते हैं। आगे आपको पूछा गया है आपसे कि कैंडिडेट का मोबाइल नंबर एक बार आपको फिल करना है और वही मोबाइल नंबर जो आपके मोबाइल में इस समय है जिस पे आपका मैसेज वगैरह आ सकता है। अगर आपने उसमें रिचार्ज नहीं कराया तो फिर मैसेज उस पर नहीं आएगा। कैंडिडेट का ईमेल आईडी वगैरह हो जो आपके मोबाइल में हो, जिससे कि आपको ओटीपी वगैरह मिलेगी तुरंत के तुरंत, तो ओटीपी वगैरह यहाँ पे आप रजिस्टर कर सकें। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। जब आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का ऑप्शन बनके आपके सामने आएगा कि आपका पर्सनल डिटेल सबमिटेड सक्सेसफुली। फिर आपको इस पे ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू आपको करना है, क्लिक करना है। फिर आपके मोबाइल नंबर पे एक रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड गया होगा, उस रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को यहाँ पे फिल करना है आपको।
रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड फिल करने के बाद यहाँ पे जो कैप्चा यहाँ पे लिखा हुआ है उस कैप्चा को यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करना है आपको। जब आप यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह यहाँ पे फिल करेंगे तो उसके बाद कुछ ऐसा फेस खुल के आएगा और यहाँ पे आपसे रजिस्ट्रेशन नंबर फिर से मांगेगा। ओल्ड पासवर्ड जो अभी अभी आपके मोबाइल नंबर पे गया था वो पासवर्ड और इसको फिल करना, उसके बाद नया पासवर्ड आपको यहाँ पे बनाना है। नया पासवर्ड बनाने का मतलब है कि एसएससी नहीं चाहता है कि उसकी तरफ से दिए गए पासवर्ड को आप यूज करो, आप खुद का पासवर्ड कोई जनरेट कर लें। यहाँ पे आप कोई नया पासवर्ड बनाएंगे, जैसा कि यहाँ पे नीचे इंस्ट्रक्ट किया गया है कि क्या-क्या चीजें होनी चाहिए आपके पासवर्ड में। उसके बाद फिर आप नीचे आएंगे, पासवर्ड अपना नया बनाने के बाद यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। कंफर्म पासवर्ड आप फिर से वही सेम पासवर्ड डालेंगे, नया पासवर्ड वाला। नीचे आकर के आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके सिक्योरिटी क्वेश्चंस आपके कुछ मिलेंगे, जैसे यहाँ पे पूछा गया किस सिटी में आपका जन्म हुआ है, आपकी माताजी का मेडन नेम क्या, आपकी फेवरेट मूवी कौन सी है, ये सब चीजें पूछेंगे। सिक्योरिटी क्वेश्चन को पुनः आप जो है फिर से आप एक बार क्लिक करेंगे और नया एक कोई क्वेश्चन यहाँ पे आप फिल करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अगले पेज पे आपको यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और नया वाला पासवर्ड यहाँ पे होना चाहिए और ये जो यहाँ पे कैप्चा दिया हुआ इस कैप्चा को यहाँ पे फिल करके आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। आप आगे आएंगे यहाँ पे तो यहाँ पे आपसे कैटेगरी पूछी गई है, आप यहाँ कैटेगरी पे क्लिक करिए और आपकी जो कैटेगरी हो E W S, S C, S T, O B C, U R, उस पर आप क्लिक कर दीजिए और उसके बाद वेरीफाई कर लीजिएगा। फिर नेशनैलिटी आपसे पूछेगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे subject of Bhutan, subject of Nepal ऐसे कुछ होगा दिया होगा। आप इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लीजिए, यहाँ पे लिखा मिलेगा आपको सिटीजन ऑफ इंडिया, तो यहाँ पे सिटीजन ऑफ इंडिया पे आपको क्लिक कर देना है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ से पूछा है are you person of benchmark disability, क्या आप डिसेबिलिटी बेंचमार्क से रिलेटेड पर्सन है, तो नहीं है तो पहले से नो होगा, आपको इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। और अगर कुछ है तो यस करने के बाद यहाँ फिर आपको इसको डिस्क्राइब करना होगा कि आखिर क्या है, ब्लाइंडनेस है, डीफ है, हार्ड ऑफ हियरिंग है, लोकोमोटर डिसेबिलिटी है, किस चीज से रिलेटेड है, इसको आपको बताना होगा यहाँ पे। अदरवाइज यहाँ पे आपको परमानेंट एड्रेस पे आना है और यहाँ पे परमानेंट एड्रेस आपको यहाँ पे फिल करना होगा। फिर उसके बाद स्टेट आपको फिल करना होगा, डिस्ट्रिक्ट और एड्रेस वगैरह वही फिल करना जो आपके आधार कार्ड में आपका डिटेल में दिया हुआ है। आगे आएंगे, यहाँ पे पूछा जाएगा present address same as permanent address. अगर आप परमानेंट एड्रेस को ही अपना प्रेजेंट एड्रेस बताना चाह रहे हैं तो आप यस कर दीजिए, यस करेंगे तो ऑटो फिल आएगा। और अगर आप नो करते हैं तो फिर आपको फिर जो प्रेजेंट एड्रेस, मान के चलिए कि आपका घर हरदोई में है और रह लखनऊ में रहे हैं, तो आप हरदोई का परमानेंट एड्रेस दे दिए और लखनऊ का प्रेजेंट एड्रेस, तो आपको फिर प्रेजेंट एड्रेस लखनऊ का जहां पे आप जिस जगह पे रह रहे हैं फिल करना पड़ेगा। उसके बाद सारी डिटेल भरते हुए यहाँ पे फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद में फिर से आपके सामने ऐसा कुछ फेस आएगा जहाँ पे आपको पूछा गया वन टाइम रजिस्ट्रेशन डिक्लेरेशन, कि आपने जो पीछे इन्फॉर्मेशन सब आपने भरी है क्या वो आपको लगता है कि सही है। अगर आपको डाउट लगता है तो एक बार जाकर के आप प्रीव्यू ओटीआर यहाँ पे मतलब वन टाइम रजिस्ट्रेशन पूरी डिटेल को यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। अगर सही लगता है आपने देख लिया प्रीव्यू करके फिर से, तो आप यहाँ पे चेकबॉक्स पे टिक करिए, यहाँ पे क्लिक करिए और उसके बाद डिक्लेयर कर दीजिए। ओके पे क्लिक करने के बाद में आपको कुछ ऐसा फेस ओपन होके आएगा। यहाँ पे आपको दिखेगा एडमिट कार्ड का ऑप्शन होगा, रिजल्ट का ऑप्शन होगा, ऊपर आपका जो है पूरी डिटेल दी गई होगी कि आप ने किस जो है पर्सन का जो है रजिस्ट्रेशन ओपन किया हुआ है, किस पर्सन की लॉगिन आईडी यहाँ पे ओपन हुई है। और नीचे यहाँ पे आपको दिया होगा लाइव एग्जामिनेशन का ऑप्शन कि कौन से एग्जाम जो है इस समय एप्लीकेशन फॉर्म जो है आए हुए हैं। जैसे कि यहाँ दिख रहा है सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन, इसके आप अप्लाई कर सकते हैं आप क्लिक करके। Sub inspector in Delhi police, इसका एग्जाम आप अप्लाई कर सकते हो। अगली क्लास में आपको बताऊंगा कि दिल्ली पुलिस का आपको फॉर्म भरना है, सब इंस्पेक्टर कैसे भर सकते हैं, सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन को आप अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे आप भर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.